Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपको पोटली बटुए का एक बहुत ही प्यारा सा डिज़ाइन बनाकर दिखाऊंगी। इसमें मैंने मिरर लेस लगाई हुई है और बनारसी कपड़े का बनाया है ये। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने बनारसी कपड़े के दो पीस लिए हुए हैं। इनका मेजरमेंट है, लंबाई इनकी ट्वेल्व इंचेस है और दूसरी तरफ से ये नाइन एंड हाफ इंचेस है। इसी साइज़ के दो पीस मैंने लाइनिंग के लिए हुए हैं। ये दोनों पीस आपस में जुड़े हुए हैं अभी। और इसी तरह से दो पीसेस मैंने फॉर्म शीट के लिए हुए हैं। तो फॉर्म शीट की चौड़ाई तो ट्वेल्व इंचेस है, लेकिन इनकी लंबाई सेवन इंचेस है। और इसकी डोरी बनाने के लिए मैंने बनारसी कपड़े की एक पट्टी ली है जो दो इंच चौड़ी है और लंबाई में फोर्टीन इंचेस है। और एक बुकरम की पट्टी ली हुई है जिसकी चौड़ाई आधा इंच है और लंबाई में ये इस बनारसी कपड़े की पट्टी से दोनों तरफ से आधा आधा इंच कम है। और इसके लिए मैंने रेडीमेड डोरी ली हुई है और इसके साथ ही मैंने कुछ मिरर लेसेस ली हुई है। दो तरह की लेसेस ली हुई है मैंने, ये एक थोड़ी चौड़ी है और एक थोड़ी पतली है। तो चलिए अब हम इस बनारसी कपड़े के साथ फोम शीट को रखते हैं इस तरह से और इसको हम क्विल्ट कर लेंगे। तो क्विल्टिंग के लिए हम जो भी चाहें डिज़ाइन डाल सकते हैं। तो यहाँ पर मैं चौकर बॉक्सेस बना रही हूँ इस तरह से। इसकी जो है लंबाई में ऊपर दो इंच कपड़ा, बनारसी कपड़ा खाली रहेगा, फोम शीट नीचे सेवन इंचेस के एरिया में ही रहेगी। तो उतने जितनी जगह पे फोम शीट है उतनी ही जगह पर हम इसको क्विल्ट कर लेंगे इस तरह से। और दोनों पीसेस इसी तरह से क्विल्ट करके तैयार कर लिए हैं। अब हम एक पीस को लेंगे, उसको हम इस तरह से डबल फोल्ड करेंगे और यहाँ पे हम गोलाई में निशान लगाएंगे इस तरीके से और इसके नीचे वाले दोनों कॉर्नर इस तरह से हम कट कर देंगे। ये जिस तरफ फॉर्म है उस तरफ के दोनों कॉर्नर हैं, ऊपर जहाँ कपड़ा खाली है वो सीधे रहेंगे कोने। और दोनों पीसेस क्विल्ट किए हुए दोनों पीसेस को हम इसी तरह से नीचे से राउंड शेप में कट कर लेंगे। उसके बाद हम इनको दोनों पीसेस को एक साथ इस तरह से रखेंगे, सीधा हिस्सा दोनों का अंदर रखेंगे और इस तरह उनको आलपिन से दोनों को दोनों हिस्से इस तरह से हम सेट कर लेंगे। तो इस तरह से आलपिन लगाकर हम सिलाई करते हैं तो ये पीसेस एक इधर उधर खिसकेंगे नहीं और बिल्कुल सही जगह पर स्टिच हो जाएंगे।
अब इसको स्टिच करते वक्त हम ऊपर का एक इंच हिस्सा स्टिच करेंगे, उसके बाद एक इंच हिस्सा हम बिना स्टिच का छोड़ेंगे और उसके बाद हम पूरा बाकी स्टिच कर लेंगे। और दूसरी तरफ का सिरे पर भी हम इसी तरह से करेंगे। ऊपर से एक इंच हिस्सा हम स्टिच करेंगे और बीच में एक इंच का हिस्सा खाली छोड़ के फिर बाकी में पूरी stitching हो जाएगी। तो इस तरह से हम इसको यहाँ से पक्का करेंगे और पक्का करने के बाद एक इंच हिस्सा स्टिच करके पक्का कर देंगे और फिर एक इंच हिस्से को हम छोड़ देंगे और फिर यहाँ से हम फिर पक्का करेंगे और पक्का करके हम इसको यहाँ से स्टिच करना शुरू करेंगे और इस तरह से स्टिच करते जाएंगे और जो हमने आलपिन लगाए हुए हैं उनको निकालते जाएंगे। अब ये दूसरे सिरे पर जब हम पहुँचेंगे तो यहाँ भी हमने जो बीच में एक इंच का हिस्सा पे निशान लगाया उसको हम खाली छोड़ेंगे बिना स्टिच किए और ऊपर फिर हम एक इंच का हिस्से को स्टिच करेंगे और पक्का करके हम यहाँ पर धागे कट कर देंगे। अब ये बीच में जो एक इंच हिस्सा हमने खाली छोड़ा था वहाँ पे इस तरह से होल हो जाएगा दोनों तरफ और इसको इस तरह से हम इसके जो सिलाई वाला हिस्सा है इसको इस तरह दोनों तरफ से फोल्ड करते हुए यहाँ पे स्टिच कर लेंगे। इस तरीके से फोल्ड करेंगे हम दोनों तरफ की सिलाई के मार्जिन को और ये हमने फोल्ड करके स्टिच कर लिया है। और इसी तरह से दूसरी तरफ का हिस्सा भी हमने स्टिच कर लिया है इस तरह से। अब ये लेस है जो चौड़ी वाली मिरर लेस ली थी वो है, इसके किनारे पे से हम थोड़े से मिरर निकाल देंगे और उसके बाद जिस जगह हमारा जहाँ तक फॉर्म है उसी जगह पर हम इस मिरर लेस को रख के हम स्टिच कर देंगे। तो ऊपर से दो इंच हिस्सा छोड़ने के बाद नीचे फॉर्म है तो वहाँ ये लेस हमारी जहाँ लगेगी वो ऊपर का दो इंच हिस्सा छोड़कर लगेगी। तो ये लेस यहाँ पर मैंने स्टिच कर दी है और ये देखिए अब इसको हम आ, सीधा कर लेंगे। अब ये इसका लाइनिंग वाला आ, पीस है, ये डबल फोल्ड में इस तरह इस वक्त इसको इस तरह से हम करके फोल्ड करके यहाँ पे किनारे पे राउंड शेप में कट कर लेंगे और इसके बाद हम इस पे सिलाई लगाएंगे, यहाँ पर स्टिच करेंगे। तो थोड़ा सा स्टिच करने के बाद हम तीन चार इंच का हिस्सा यहाँ पर बिना स्टिच किए हुए छोड़ देंगे और पूरा हिस्सा बाकी का स्टिच कर लेंगे। तो यहाँ से हम शुरू करेंगे पक्का करके और यहाँ बिना स्टिच करने के लिए हमने जो जगह छोड़ी है वहाँ पे हम पक्का कर देंगे और उसके बाद ढाई तीन इंच हिस्सा छोड़ेंगे और उसके बाद फिर हम पूरा स्टिच कर लेंगे इस तरह से।
और अब हम इसके अंदर मेन बटुआ जो हमने बनाया है उसको इस तरह से सीधा करके अंदर डालेंगे। अस्तर वाला हिस्सा हमारा उल्टा है और बटुए वाला सीधा है, उसको इसके अंदर इस तरह से डाला है। और हम आलपिन की मदद से इनको इस तरह से जॉइंट कर लेंगे। तो मैंने चारों तरफ आलपिन लगा ली हैं इसमें। और अब हम यहाँ पर इसको एक पैर के मार्जिन से स्टिच कर लेंगे चारों तरफ और स्टिच करते जाएंगे। और यहाँ पर आलपिन हम रिमूव करते जाएंगे यहाँ से। तो ये पूरे गोलाई में मैंने स्टिच कर लिया है इसको। अब यहाँ हमने खाली जगह छोड़ी थी थोड़ी, ढाई तीन इंच की जगह पर सिलाई नहीं लगाई थी, वहाँ से हम अंदर से मेन बटुए को पकड़ कर निकालेंगे इस तरह से और इसे पूरा खींचकर बाहर निकाल लेंगे। इस तरह से ये सीधा हो जाएगा। और अब हमने जो खाली जगह छोड़ी थी उसका हम मार्जिन को अंदर फोल्ड करते हुए यहाँ पर स्टिच कर लेंगे। इस तरह से हम इसको स्टिच कर लेंगे। और अब इस लाइनिंग को हम इसके अंदर डाल देंगे बटुए के अंदर और किनारे वाले हिस्से को हम हाथ से अच्छी तरह से सेट करते हुए यहाँ पर एक टॉप स्टिच लगा देंगे। इस तरह से कपड़े को सेट करते हुए हम इसके चारों तरफ टॉप स्टिच लगा देंगे। अब इसके बाद हमने बीच में एक इंच जगह जो खाली छोड़ी थी वहाँ पे हमारा ये होल रह गया था, तो इस होल के ऊपर और नीचे हमें एक एक सिलाई लगानी है। तो ये हमें पूरे राउंड में ही लगानी है। तो इस तरह से हम यह निशान लगा लेंगे हॉल के ऊपर और नीचे दोनों तरफ से, और, और इन निशानों को सामने की तरफ मिलाते हुए हम यहाँ लाइन खींचेंगे और ये पूरी लाइन गोलाई में ही लाइन खींचना है हमें। और यहाँ पर हमको सिलाई लगानी है। और नीचे वाले हिस्से पर भी एक इंच नीचे भी हम यहाँ लाइन खींचेंगे और वहाँ भी हम सिलाई लगाएंगे। तो जो हमने होल छोड़ा था उसके दोनों तरफ ऊपर और नीचे दोनों तरफ हमें सिलाई लगाना है पूरे गोलाई में बटुए की। इस तरह से दो लाइनें जब हम सिलाई की लगाएंगे तो बीच में एक नेफे की तरह से बन जाएगा।
और इसमें हमें डो, डोरी डालना होगी। अब ये नीचे वाली लाइन पर भी स्टिच कर लेती हूँ मैं। तो ये नीचे वाली स्टिच कर ली है। अब यहाँ पे ये इसका नेफा तैयार हो गया है जिसमें हमें डोरी डालना होगी। अब ये मिरर लेस है, जो पतली वाली लेस है, इसको इस तरह से कोने से तीन चार मिरर निकालने के बाद उसके सिरे को अंदर फोल्ड करेंगे और फोल्ड करके इसको यहाँ पे गोलाई में इस लेस को स्टिच कर देंगे। तो इसके लेस का एक किनारी पे मिरर मिरर है, एक पे नहीं है, तो उसी प्लेन वाली किनारी पर हम मशीन चलाएंगे। इस तरह से ये लेस लगा लगा दी है यहाँ पर। अब ये बनारसी पट्टी हमने ली थी फोर्टीन इंचेस की, उसके बीच में हम बुकरम पट्टी को इस तरह से रखेंगे और किनारे फोल्ड करते हुए इसको स्टिच कर लेंगे और इस तरफ से यहाँ किनारे भी अंदर फोल्ड करेंगे और चारों तरफ से फोल्ड करते हुए इसको बकरम पट्टी को अंदर पैक करके हम यहाँ स्टिच कर लेंगे। तो ये मैंने डोरी बना ली है, ये हैंडल लगाने के काम आएगी। अब इसके ऊपर एक लेस का पीस बचा हुआ है, उसको इस तरह से इसके ऊपर रखकर हम स्टिच कर देंगे। तो इस तरह से हमारी डोरी जो हैंडल है ये भी डिज़ाइनर हो जाएगा। और अब इसके किनारे पे जो लेस के ऊपर मिरर है वो तीन चार मिरर निकाल के हम प्लेन कर देंगे दोनों तरफ से। और यहाँ से हम हैंडल को बैग में अटैच कर देंगे, इस तरह से यहाँ पे स्टिच करेंगे। तो यहाँ पे किनारे पे से हमने मिरर निकाल दिए थे, यहाँ पे इजीली स्टिच हो जाएगा अब ये। तो ये हमारा हैंडल यहाँ पे स्टिच हो गया है। अब हमने ये डोरी ली हुई है, रेडीमेड डोरी है। इसको इस तरह से हम बीच में से दो पीस करेंगे इसके और इसको सेफ्टी पिन की मदद से इस तरह से हम इसमें इंसर्ट करेंगे, एक तरफ से इसको इंसर्ट करेंगे और जहाँ से इसको हम इंसर्ट कर रहे हैं वहीं से हम इसको बाहर निकालेंगे। और अब इसके बाद हम यहाँ पर इसमें एक नॉट लगा देंगे और इसके बाद दूसरी डोरी लेंगे, वो उस दूसरी डोरी को हम दूसरे वाले होल में से डालेंगे और वहीं से बाहर निकालेंगे उसको।
इस तरीके से हम दूसरी डोरी भी डाल देंगे और यहाँ भी हम एक नॉट लगा देंगे। अब इसके दोनों सिरों को हम इस तरह से बराबर करके पकड़ेंगे और ये एक लटकन ली हुई है मैंने, इसको इस लटकन की डोरी में से निकालेंगे इस तरह से और फोल्ड करेंगे। और फोल्ड करने के बाद हम यहाँ पर इसके ऊपर धागे को लपेटेंगे। तो डबल स्ट्रैंड में मैंने धागा लिया है और उस धागे को इस तरह से हम इस पर पास पास लपेटेंगे और लपेटने के बाद हम धागे में नॉट बांध के उसको पक्का कर देंगे। तो इस तरह से ये खूबसूरती के साथ यहाँ पर रेडी हो जाएगा ये। और इसी तरीके से हम दूसरी तरफ की डोरी में भी लटकन इसी तरह से लगा लेंगे। तो ये दोनों तरफ से मैंने लटकन लगा ली है और फिर इसको हम जब डोरी को खींचेंगे तो वो इस तरह से बैग हमारा तैयार हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। और अगर आपको मेरे अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरे हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। और जिन लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब कर रखा है उनका बहुत बहुत शुक्रिया। Thanks for watching.